जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जै गुरुजी महराज, गुरुर ब्रह्मा, गुरुर विष्णु, गुरुर देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म, तस मैं श्री गुर्वे नम्हा, जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, और सारी संगत को भी मे केल प्यार भरा जै घुरुजी संगत जी आज हम आ गए हैं 35-0 पर हैं और पढ़ने चारी में चरण हिसवर्च परियाप्स है ये दीपा सिंग जी का दिली से शिरिमती दीपा सिंग दिली ये संगत जी जिनका है ये सशन और बहुत छोटा सा है ये तो फिर मैं आगया और कंटिन्यू करूंगी जहां तक गुरूजी की आगया होगी है ना जितना वह कहेंगे पहणने के लिए मैं उतना पाठ अवश्य करूंगी तो गुरूजी आप बताईए कहां तक पढ़ना है जहां तक आपका आदेश होगा मैं वहाँ तक पढ़ूंगी है न तो आप आग्या दिजिए संगत जी गुरु जी का आप भी चैकार लगाई ध्यान से उनका सिम्रन कीजिए थूड़ा सा कॉंसें कीजिए क्यों कि होता क्या है हमें क्या करना होता है हमें तो बस परमात्मा का धियान करना होता है बाकी करना तो उनको ही है हमें कुछ नहीं करना हमें तो सिर्व उनकी बाते करनी है उनका धियान करना है बस और ये सब बाते कभी भी वियर्थ नहीं जाती ये बहुत important बाते होती है क्योंकि परमात्मा का जो लोग है वहाँ पे हमारी हाजरी लग जाती है कि हम कितना सिम्रन कर रहे है हमारा जो है बैंक बैलेंस बढ़ता जाता है सिम्रन से हमारा बैंक बैलेंस बढ़ता है है न और सबसे बड़ी बात यह होती है कि जब हम वो सेमरन खुद करते हैं उससे तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ता ही है जब हम दूसरे से करवाते हैं तो हमारा ब्याज और जदा लगके बढ़ता है आन जी तो हमें अपना एकाउंट मैंटेन करके रखना है बहुत अच्छे से है न गुरू जी तो संगत जी मैं तो गुरू जी से आग्या लेकर यह बैठती हूँ कि कुछ भी जिस भी माध्यम से आप अपनी संगत को समझाना चाते हैं वो ही शब मेरे मुझ से निकले कुछ भी अनिथा ना निकले तो गुरू जी मुझे इतना प्यारा गुरू मिला आपको विश्वास नहीं होगा लेकिन बहुत ही अद्बुत बात है कि सच में मुझे तो इस सुरूप में अगुरू जी की थोड़ थोड़ी अक्टिविटी जैसे न हिलती हिलती भी दिखाई देती है जैसे वो मुझे कुछ दिखा रहे हूँ हाई मेरे को तो बड़ा ही हो जाता है क्या करूँ मैं समय नहीं आता अविरल अश्रुधारा मेरे आखों से निकल पड़ती है जब मैं फुल कॉंसेंटरेट के साथ इनके आगे खड़ी हो जाती हूँ तो मेरे परमात्मा मुझे नहीं पता कि क्या होता है कैसे होती है और कभ होगी वह भी गुरुजी जाने जब उन्हें करानी होगी करा देंगी है नि हम तो जो है सिम्रन कर रहे हैं लेकिन हाँ यतना मैंने फील कर रहा है कि इस स्वरूप में आखे बिल्कुल जब मैं आज सुभे भी ऐसा ही फील हूँ तो मुझे कि मैं आखों पर कॉंसंट्रेट करें थी तो लिप्स हीलने लग गए और जब मैं लिप्स पर कॉंसंट्रेट करने लगी कि भही गुरुजी की मुस्कुरहत कितनी प्यारी तो मुझे आखे ऐसा लगा जैसे कि कुछ हील रहा है वाइब्रेशन सी फील हो गई पता नि गुरुजी क्या हुआ और संगत जी आपको विश्वास नहीं होगा मेरी तो पूरी अंदर तक आत्माई सिरसाहावटी और आखों से जो टप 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 मेरे आसु बहने लगे पता नहीं है आसु भी अपने आप ही क्यों आ अटोमेटिकली होता है गोड़नों से तो भगवानी जाने हमें नहीं पता हम तो बस एक नादान बच्चे हैं और जितना गुरुजी मेरे दिमाग में थोट डालता है कि आज मैं यह पढ़ रही हूं गुरुजी की क्रपा से पढ़ रही हूं उन्होंने मेरे को आगे है अबहार मांती हूं और सारी संगर जी कवि मैं बहुत आभार मानती हूं कुझे बहुत प्यारे प्यारे कमेच भीज रहे है गुरुजी का शुक्राना भीज रहा है तो मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात हुथ है कि गुरुजी को लोग शुक्राना भीज रहे हैं है ना, सारा गुरु परिवार मुझे गुरुजी की कृपा से मिल रहा है और मेरा परिवार आगे दिन दुगनी राच चोगनी तरक्की कर रहा है बढ़ रहा है, बहुत बढ़ रहा है है न हर रोज नेने लोग मेरे साथ connect हो रहे हैं तो बस ए गुरू जी की blessing ही है कि गुरू जी मेरे साथ connection बनवा रहे हैं गुरू परिवारत बढ़ा रहे हैं मेरा है न तो संगज जी आप सभी से में request करती हूं कोई भी जो भी इस वीडियो को पहली बार देख रहा है गुरू जी blessing कल्यान किता चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो हाथ जोड़ कर मैं निवेजन करती हूं तो आप इस चैनल को subscribe अवश्य कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा और कमेंट में गुरू जी के लिए शुकराना भी अवश्य भीजेगा है न गुरू जी अच्छा लगता है ना जी बहुत अच्छा लगता है तो अभी स्टार्ट करते हैं आज का ये पहला ससंग पार्ट थर्टिफाइव का दिल्ली से शिरिमदी दीपा सिंग जी का चरन इसपरशी परियाप्थ है चंडीगड के मुख्य प्रियवेक्षक शिरी गिल ने हमें गुरू जी के पास फरवरी उन्नी सो निन्याडवे में दर्शन हेतु भेजा मैं तुरंद गुरू जी द्वारा अनुग्रहित हुई मेरे पेट और पैर में भेंकर बेदना थी और शुदियों का कोई प्रभाव नहीं हो रहा था मुझे बहुत कश्ट था गुरू जी के चरन इस्वरश करते ही मेरे शरीर में उपचारात्मक परभा हुआ उनके हाथों से प्रसाद ग्रहन कर मेरा रोग बिलीन हो गया शिगर ही मैं उनके निर्देशा नुसार प्रती पकवाड़े उनके दर्शन करने में समर्थ थी मेरा पुत्र गुरू जी के प्रती आक्रमक और अवग्याकारी था उसे मैं गुरू जी के पास लेकर आई उनके ही आशिष से वे परिवर्तित हुआ और फिर उसे सदा उनके आशिरवाद की प्रतिक्षा रहने लगी उसकी दुरगटना के समय कार्त शतिकरस्त हुई पर गुरू कृपा से वे बच गया एक बार गुरू जी के निर्देश पर हम चंडीगड एक विभा में गए महा गुरू जी ने हमें शिरी गिल के घर जाने के लिए कहा जहां वे उसी दिन कुछ देर के लिए ठैरे थे वे कक्ष उनकी सुगन से भरा हुआ था और हमने जी भर कर उनके चित्र द्वारा उनके दर्शन किये गुरू जी के मस्तक पर गुरू नानक देव की मुखात्रती इस पर दिखाई दी एक अन्य अवसर पर मुझे गुरू जी के गिलास में शिव के नाक देवता दिखाई दिए सेवा निर्वत्ती के कष्ट 2001 में मेरे पती को उनके कारले में उनके कनीष्ट और वरिष्ट अधिकारी व्यथित कर रहे थे शिगर ही गुरू जी की दयास से वह सब अधिकारी इस्थानंत्रित हो गए 2003 में जब वह सेवा से निर्वत्त होने वाले थे पुरे कष्ट बढ़ गए उनके कुछ सहकर्मी उनको चैन से से निर्वत्त नहीं होने दिय रहे थे उन पर जुटे अक्षेप लगा दिये गए उन इसके कारण वह अत्यदिक दुखी थे पेंशन और अन्य अनेक भत्तों का मिलना भी संधियासपद हो गया था उन्होंने गुरू जी से प्राप्तना करी किन्तु गुरू जी का अशिरवात प्राप करने के बाद उसने कानून का पाठे करम आरंब किया और पर्थम वर्ष में पर्थम शेर्णी से उत्रेन हो ली मेरा पुत्र इलेक्ट्रोनिक अभियनता है और उसकी पतनी एक कंप्यूटर कंप्री में कारे रत है वहाँ पर कारे शुरू करते ही गुरू जी की दया से वहे परिशिक्षन के लिए अमेरिका गया और उसे 10 वर्ष का वीज़ा भी मिल गया हमारे परिवार पर गुरू जी की कृपा बनी हुई है यदि हम गुरू जी के पास नहीं आ पाते तो वहे हमें स्वपन में दर्शन देते हैं जै गुरूजी, शुक्रान गुरूजी ये थी श्री मदी दीपा सिंग दिल्ली से संगाँ जी इनका सच्प्रा आपने सुना, बतेजी कैसा लगा आपको है ना? अब हम नेक्स्ट है ये भी छोटा से सत्संग है एन एल सप्रा दिल्ली से हैं ये कोई सप्रा है ये एन एल सप्रा दिल्ली से इनका जो टाइटल है वो है मैं उसे स्वर्ग से वापिस लाया हूं तो सुनिए आप ध्यान पूर्वक वुम नमशिवाय शिवजी सदा साय वुम नमशिवाय गुरुजी सदा साय कही वर्षों से मेरी पत्नी वातरोग और जोड़ों के दर्ध से पीड़ी थी च्छे बश तक उसने एम्स और उसके पचात होमोपैथिक का उपचार कराया था पर कोई लाब नहीं हुआ था जोडों के दर्द के कारण में चल भी नहीं पाती थी बैटने और उटने में भी साहिता की आपशकता होती थी मई 1908 में हमारी बेटी ने गुरुजी के बारे में बताया और एक तामर लोटे के साथ उनके आशिश के लिए आने को कहा अगले दिन हमें पहली बार गुरुजी के दर्शन हुए और हमने अपना आदर प्रकट किया गुरुजी ने तामर लोटे को अभी मंत्रित किया मेरी प पश्चात सुभय उसमें से आधा जल पीना था और शेश से स्दान करना था कुछ समय में ही उसकी सिती में सुधार आया समय के साथ उसके जोडों की वेदना भी कम हुई गुरू कृपा से वह अब चल बैठ और उठ पाती है जै गुरू जी अपरेल 2005 में गुरू जी ने पु 230-120 कुछ समय तक उसको देख रेक में रखा गया और लगा था रोश्टी सेवन करते रहने को कहा गया दो सप्ता उपरांद उसे श्वसन शोध का दोरा पड़ा क्योंकि उसे श्वास लेने में कटनाई थी उसे नेबुलाइजर का प्रियोग करने को कहा गया एक दोपैर को उसकी अवस्था अचानक बहुत गश्प्रद हो गई और उसे सांस लेने में कटनाई हो रही थी जब तक नेबुलाइजर लगाते वह चेतना शुन्य हो गई थोड़ी देर में उसे होश आया परंतु वह व्याकुलती और उसने कहा कि उसे कुछ ठीक नहीं लग रहा है थो वैसा ही किया गया गुरू कृपा से सब सुचारू रूप से चला और दो सप्ता हमें स्वास्थे लाब कर वह घर आ गई पूर्ण स्वास्थे लाब होने पर हम गुरू जी के दर्शन के ले गई शिरीमती महता नामक एक भत ने मेरी पतनी से उसके स्वास्थे के बारें प पूत्र और पूत्री दोनों उनके अनुयाई हैं और जीवन में बहुत अच्छा कर रहे हैं हमारा पूरा परिवार गुरू जी के दया के लिए उनका अत्यल्त आभारी है एन एल सप्रा दिल्ली से जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी तो इनका ससंग भी हाँ पे हैं और स्वर्ग से यानि के इसका मतलब यह कि उनके एक बार डैथ हो चुकी थी और गुरू जी उनको वापस लेके आए हैं उनकी इतनी ज्यादा थिती खराब हो गए थी तो जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी अगर गुरू जी ना इसा बोला है कि वह उनको स्वर् संग बहुत बढ़ा है कि देखो कितना क्योंकि किसी की पूरी तरह से मृत्यू हो गई तभी उसे कहा जाएगा कि स्वर्ग से लेके आए हैं है ना लेकिन गुरू जी तो कुछ भी कर सकते हैं असंभग को संभग करना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है चलो बहुत बह इंपनी महेंर सारी संगत पर बनाए रखना जय गुरु जी सुक्रा नकुरुछि सब का कल्याण कर सब करना अब। नेक्स्ट ससंग है ये नरेंद्र नेपेने हम पढ़ लेते हैं इनका शिरी मती नंदिता चंदर गुरगाओं से है इनका ससंग है ये मुझे गुलाबों की सुघंद आई इनका टाइटल है ध्यान पूरक सुनिये संगत जी एक पर चोर से बोल दीजिए जै गुरुजी शुक उम नमशिवा एशिव जी सदा साय उम नमशिवा एगुरुजी सदा सहाए मुझे गुलाबों की सुघंद आई अपने परिवार के एक घनिष्ट मित्र के माध्यम से मैं गुरुजी से दोजाचार में मिली पहली बार मंदिर जाते हुए मुझे पता नहीं था कि वहाँ प बैट गई हर बार जब मैं गुरुजी को देखती थी मुझे लगता था कि उनकी दिष्टी मुझे पर ही केंद्रित है मैं अपने नेतर बंद कर सुन्दर भजनों के रसमें डूब गई एक दो बार मैंने अपनी आखे खोलने का प्रियास गया पर नहीं कर पाई अचानक दूब रही थी मैंने अपनी आखे खोली और देखा कि गुलाब तो कहीं नहीं थे केवल कुछ कृतिम पुष्प रखे हुए थे मैंने गुरुजी की ओर देखा तो मुझे ही देख रहे थे मैं बोले हुन दस प्रैक्टिकल ऐ कैसी और मैं उसका विश्टेशन नहीं कर पा वे मेरी दृष्टी की नस के उपर था और अधिक बढ़ने पर मैं दृष्टी हिन हो सकती थी मुझे अतितिवर ओश्दियां दी जा रही थी परति दिन तीन प्रोमो क्रोपितन इसके कारण मैं अत्यंत व्याकुल रहती थी काररत होते वे मैं अपना कारिय ठीक से नहीं कर मैं गुरू जी के पास जाकर शांति से बैठ परतना करती थी मैं आशह करती थी कि शले क्रिया करवा कर गुर्मे को निकलवा दूं और आउश्दियां बंकर दूं गुरू जी ने मेरे विंती सुन ली आउश्दियों का सेवन करते व EVERY भी वह गुल्मा बढ़ता जा रहा थ अक्टूबर 2004 में मेरी शल्यक्रिया हुई उन्होंने मुझसे ती थी चिकसाले और चिकसात का नाम पूछा और बोले कि उनका आशिरवाद मेरे साथ है और मुझे कुछ नहीं होगा मुझे भी पता था कि अब कुछ आसमाने नहीं हो सकता नहीं हो सकता है यह एकत्यन जटिल शल्यक्रिया थी पर मैं प्रसंती मुझे पता था कि गुरूजी मेरे साथ है मेरा स्वास्ते लाव अनुमान से कहीं अधिक तिव्रगती से हुआ और कीमो थेरपी जो सामान्यत दो मास के उपरांत शुरू करने थी तीन सब्दा के बाद ही आरंब करती गई किसी को विश्वास नहीं हो रहा था चिकित साले से बहर आते ही मैं गुरूजी को धन्यवाद करने गई तो उन्होंने मुझे नए जीवन पर बढ़ाई दी मुझे पता था कि उन्होंने मुझे नव जीवन परदान किया है विकीरन चिकित सा होते वेवे मेरे उपर कोई दुष प्रभाव नहीं वा, मैं अन्य रोग्यों को स्टेचर और पहिये वाली कुर्चों पर बाहर आते हुई देखती थी, इसके विप्रित उन दिनों प्राता मैं अपने कारेले का काम करने के बाद चिकेसाले जाती थी, और उसके उपरांत बाजार में जया दृष्टी करी, जिनके संपर्क में मैं आई थी, मुझे एक नौ वर्षय बच्चे का संधर भ्याद है, जिसके मस्ष्ष में गुल्मा था, उसके अभिभावकों को चिकिसा कुछ दिनों तक रोकनी पड़ी, क्योंकि उसके पिता निर्धन तो कहीं धूर सरकारी नौ गुरुजी का चितर रखती हो, मैंने उसकी मा को वें लॉकेट उसकी आँखो पर परति दिन रखने के लिए कहा, मुझे विश्वास था कि गुरुजी उसकी साहिटा आवशे करेंगे, एक सक्ता के बाद वेह मुझे पुनह मिले, वेह बालक कीमो थेरेपी के लिए बापस स्वास दिख रहा था, उसकी मा ने कहा, कि जब से उसने में लॉकेट उसके उपर परति दिन प्राते रखना आरंब किया है, वे अच्छा होने लगा है, और चिकित्सक भी उसका स्वास्थे लाब देखकर अचंबित है, जब मेरा बेटा धाई वर्ष का था, मेरी चिकित् सिक्षा करते हुए, मैं गुरुजी से यह विंति करती रही, कि वे अंदर जय के साथ रहे, उस परिक्रिया में तीन घंटे लग गए, जब चिकित्सकों ने हमें अंदर बुलाया तो वे चिंतित थे, इतनी देर लगने का कारण उनको मिली दूशित फूंसिया थी, जिनकी बायोपसी करवानी थी, उन चार दिनों में मैं अत्यन्त व्याकुल रही, मैं गुरुजी से हर समय उनकी क्रिपा के लिए ही प्रातना करती रही, गुरुजी ने जय को आशिरवात दिया, परिनावमों में कुछ विशेश नहीं निकला, केवल साधरान संक्रमन जो एक सप् चल जाता है कि हमें किस स्वस्तु क्यावशकता है, हम उसके प्रती अन्भिग्ये रहते हैं, वह दोनों प्रतान करते हैं, उनको कुछ भी कहने कि आशुकता नहीं है, मैं उनके बारे में पूरे दिन बैठ कर लिख सकती हूँ, कि उन्होंने हमारे लिए कितना कुछ क्या है पर जैसा वे स्वस्तु कहते हैं, शौट में सुनाई, हम सब पर दया करने के लिए आपका हार्दिक धन्यवाद, शिरी मती नंदिता चंदर गुरगाओं तो ये इनका ससंग सुना संगत जी आपने, और बहुत शौट में इन्होंने अपनी बात कही है, और अब इनका ससंग समाप हुआ, तो बताएगा आपको कैसा लगा, है ना, तो अब इसमें हम जोईन करते हैं, दूसरा ससंग, इनका है, नरेंद्र तनेजा दिल्ली से, है न तो स्टार्ट करते हैं, ओम नमाई शिवाय शिवजी सदा सहाई, ओम नमाई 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 शिवजी सदा सहाई, गुर मेरी पूजा गूरूगोविंदा हुआ गुरु मेरा पारव्रहमु गुरु बग्वंता गूरु मेरी पूजा यह बड़ा ही सुन्धन यहー उनके लिखा हुआ है वाउ अमेजिंग, बहुत अच्छा लटता है, मुझे ये दिल को छुजाते हैं, ये शब्द, फरवरी 2005 में, अच्छा पहले इनका टाइटल बता देती हूं, दिर्ग कालिक कैंसर का सफाया, फील्ड है, गुरु मेरी पूजा, गुरु गोविन, गुरु मेरा पार्वन, गुरु शल्यक्रिया के अन्यता कोई और उपाई नहीं था, अन्यता की शल्यक्रिया बंबई चिकसाले में हुई, उसके पश्चात प्रती तीन सप्ता के अंत्राल में छे बार कीमोठेरपी होनी थी, उसी समय इश्वर दूद की भाती, मेरी बहन और उसके पती, जो गुरु जी के अन्याई थे हमारे घर आए, उन्होंने हमें गुरु जी के बारे में बताया और उनका आश्यवाद लने के सलहा दी, एगले ब्रस्पतिवार को हम गुरु जी के दर्शन के ले गए, हमने हाल में प्रवेश किया ही था, कि गुरु जी ने मेरी पत्नी से बात करी, उन्होंन उसे उसके नाम और घर में वयपार, घर में प्यार वाले नाम से संभोजित किया. अनीता लखनाऊउं वाली बबली अंटी, हमें एकदम आचेरे हुआ और अनीता में विश्वास और साहस का प्राधृफ्भा हुआ, उसे पर्तित हुआ कि उसकी समाप्त हो गई है और गुरु कृपा उस पर सदया बनी देगी। गुरु जी ने अनीता को एक कामर लोटा लाने को कहा जिसे उन्होंने अभी मंतरित किया। सहास बनाई रखा। यह सब गुरु कृपा के कारण हुआ। गुरु जी भी उसे धांडस देते रहते थे। उन्होंने तो उसे कह दिया कि वैस स्वस्थ है और प्रते दिन एकाद पैग विस्की भी पी सकती है। इनी दिनों गुरु जी ने बताया कि हमारे पुत्र का प्रे तीन वर्ष हो गए हैं। उसमें अब उस रोक के कोई लक्षन नहीं है और वह पुन्य पहले की भाति मिलंसार और हस्मुक है। गुरु जी ने उस पर दया करके उसे स्वस्थ गोशित कर दिया है। समस्थ परिवार के सदस्य मित्र गण और उसके चिकिस्षक भी उसे स्व परदे की तीन धम्यां बंद मिली। गुरु जी ने मेरी चिकिस्षा अपनी विद्धी से करी। यदि भी मैं उनके पास अपनी एंजियोग्राफी के तुरन के उपरांत गया था। उन्होंने मुझे तुरन शले क्रिया करवाने से मना कर दिया। मेरे कुछ बोलने से पहल उन्होंने मुझे शले क्रिया करवाने को कहा। मेरा विचार से वे उचित समय की पर्दिक्षा में थे। मेरे मधुमगी के कारण उस समय विब्दा की संभावना अधिक रही होगी। अनिता लगातर गुरु जी के दर्शन तेले जाती रही। उन्होंने मुझे भी मैं भी पहले जैसा जीवन व्यतित कर रहा हूँ। क्या गुरु जी और उनकी दिवय कृपा के अन्यता ये संभाव था। गुरु जी अनिता को कहते थे कि वैं सवस्था और जीवन का आनंद उठा सकती है। उनके आशिरवासे अब हम दोनों में अधिक आक विश्वा, शांतिय और उलास है। हमें सदा उनकी उपसिदी का आभास रहता है। हमारे लिए वेह परमेश्वर हैं, निश्क पट आस्था के साथ उनके पास पहुचे परतियक मनुश्य को उनकी दिवय कृपा की प्राप्ति होती है। नरेंद्र तनेजा दिल्ली से। जै गुरु ज जी शुक्राना गुरुजी, अनन्तम शुक्राना गुरुजी, सारी संगत का भला करो, पूरे गुरु परिवार का भला करो, हमेशा अपनी महर बनाए रखो, हर शन, हर पल, अपनी महर, अपनी किरपा बरसाते रहो। जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। तो इनका स संगत जी नेक्स्ट है जीवन मृत्यू के रचियता और यह है इनका इनका है यह है नरेंद्र ढंड एहंदाबाद द्वारा कथित इनका संगत आप सुनिए जरूर सुनिए जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी जीवन मृत्यू के रचियता श्रधालू की निजी नियती में गुरू जी का हस्तक्षेप जहां पर वे है भक्त को उन विबडाव से बचाते हैं जिनका उसे ज्यान नहीं हो और यह करने के लिए उसके कर्मों का निवारन समझना सरल नहीं है साथ ही उसके बुरे कर्मों को समाप्त करने में सर शक्तिशाली के कृतिये जीवन और मृत्यू पर उनका अधिकार सिद्ध करते हैं दुष्ट आत्मा बनाम गुरु उर्जा नरेंदर ढंड अब एहमदा बाद इसी जनरल इलेक्ट्रोनिक में कारेरत के परिवार को एक विचित समझ्या थी उनकी पत्नी के शिदी में ख्यक्सिशाली दुष्ट आत्मा ने परवेश कर लिया था उनकी मापटियाला में नव पर विशास करने के लिए नरेंदर ने उन पर भ्यंकसा कि हर इट के पीछे दो गुरु मिल जाएंगे अन्तिता परिवार को चंडीगड में शिवरात्री के अवसर पर गुरु दर्शन के सभाग्य प्राप्त्वा नरेंदर ने अनेक सत्संत सुने और गुरु जी को यह भ सत्य सिद्ध हुआ अगले दिन प्राता साड़े चार बजे यह शब्द सत्य सिद्ध हुए जब उनके शनक अक्ष का द्वार खुला और नरेंदर ने गुरु जी की छाया देखी गुरु जी ने घर पर अपने आने के प्रमान भी छोड़े घर के सफाई करते समय दमपति क को स्वण के अती महिंतार मिले उनको यह पता नहीं था कि यह क्या है परंतु अगले बीस दिन तक घर में वैया उन्हें उठाते रहे यह वही तार थे जो गुरु जी के वस्त्रों में सजित बेलबुटों में लगते हैं नरेंदर ने गुरु जी से मिलने का निश्चे किय और एक शनिवार को उनसे मिलने चंडी कर गए उन्होंने गुरु जी से अपनी पत्नी के समस्या को लिख किया तो गुरु जी ने कहा कि उन्हें आश्रवाद मिल गया है नरेंदर निराश हो गए वैं सोच रहे थे कि गुरु जी ने उनसे उनकी समस्या के बारे में क्यों पूछा या उनसे और अधिक बात क्यों नहीं करी उस समय वह उस समय तक वह गुरु जी द्वारा उच्चारी शब्दों की पूरी शक्ति से अन्भिग्य थे उनके कतन सत्य वचन है भले ही कितने भी अनौप चारी क्यूब से किसी की समस्या का निवारन करने के लिए कहे ग राम गए वहां से वह यादगार के लिए गुरुजी के घर से एक इट ले आए उस इट को धोकर उन्होंने अपने घर में पूजा स्थान पर रख दिया उसी रात्री को उन्हें एक स्वपन आया उन्होंने देखा कि वह नारी आत्मा जो उनकी पत्नी के शरीर में थी ने अब उनके शरीर में परवेश कर लिया है उनके मुख से वह बूली कि उसे कभी भी वश में नहीं क्या जा सकता था किन्तु घर में रखी हुई वह इट इतनी शक्तिशाली है कि अब वह यहां पर और एक पल भी नहीं रह सकती है और वह इसी समय यह घर छोड़कर जा रही ह परिवार की समस्या हल हो गई थी गुरुजी के घर से लाई हुई उस इट के कारण वह एक इट नरेंदर के उस परिहास की हर इट के पीछे दो गुरु मिल जाते हैं का मूँ तोड़ उतर भी था अथा परियतन करने पर भी अगले दिन नरेंदर को वह पूरा सोपन याद ही रहा था किन्तु गुरुजी ने उसके मन की सभी शंकाएं यह कह कर दूर कर दी थी कि उन्हें एक इट के माध्यम से कृपा हुई थी फिर गुरुजी ने सदा की भाती थोड़े से वाक्य में गुरु की प्रकर्तिका रहसवब घाटन यह कह कर किया गुरु को कुछ भी गुरुजी अनंतम शुक्राना गुरुजी जै गुरुजी महराज इन सत्संगों को सुनके संगर जी अंदर से इतना अच्छा फील होता है कि बस सुनती जाओं सुनती जाओं सुनती जाओं पढ़ती जाओं पढ़ती जाओं पढ़ती जाओं पढ़ती जाओं गुरुज क किया क्या चमतकार हुए है गुरुजी ने क्या क्या लिलाएं किया है है ना संगत जी जै गुरुजी नरेंदर की बेटी का उध्धार जन्वरी 1908 में नरेंदर अपने भतिजे की पहली लोडी पर होने वाले समारों के लिए कुछ उपले लाने डूरी गए वे गुरुजी की मा से मिले जिन होने उन्हें एक बोरी उपले ले जाने के लिए कहा किन्तु वे अपनी कार में केवल पाँच उपले लेकर वापस आ गए तीन दिन के पशात माताजी गुरुजी के पास दिल्ली में थी गुरुजी ने उनसे प्रश्न किया कि क्या कोई उपले लेने आया थ मा को नरेंद्र का नाम पता नहीं होने के कारण उन्होंने कहा कि चश्मा पहने वे एक यूवक आया था और वे कुछ उपले अपनी कार में रखकर ले गया था जब गुरुजी ने पूछा कि क्या बोरी भरकर उपले दिये थे तो मा ने नकारात्मक उत्तर दिया फिर गुरुजी जैसे अपने आप से बात करते हुए बोले लगे कि होगा या नहीं होगा यह उन्होंने दो बार धोराया फिर बै बोले कि जब होगा यह देख लेंगे जब होगा बै देख लेंगे शिगरी नरेंद्र की पत्नी गर्वती हो गई उसके आठवे मास में नरें नरेंद्र ने जब गुरुजी को बताया तो उन्होंने कहा कि सब ठीक हो जाएगा किन्तु तीसरे दिन उस नवजाश इशु की मृत्य हो गई नरेंद्र की पत्नी के टांकों में पस भर गया 21 दिन में मैं पस पेट में एक ठैली के रूप में कतित हो गया नरेंद्र की पत्नी अत्यांत दुखी थी, उसने गुरुजी को उनके चित्र के सामने उनको भला बुरा कहा विलाप करते हुए उसने कहा की वेह अपना बच्चा पहले ही खो चुकी थी और अब उसे ही है समस्या हो गई थी उस रात्री में उसे अपना उत्तर मिल गया गुरुजी ने सुपन में दर्शन दे कर उसे 21 दिन तक एक आर्टी करने को कहा उन्होंने एक उपाई भी बताया फिर उन्होंने कहा कि उसके अंदर में वे थैली जनम दिवस के 42 दिन बाद लुप्त हो जाएगी चोक संतप्त मा ने गुरुजी के कथन का अनुसरण किया उसने वे आर्टी 21 दिन तक करी आश्चेश चनक्रूप से उस दिन के पशात उसे उस आर्टी के शब्द याद ही नहीं रहे शिगर ही उसके टांकों के निकट ही एक छिदर हो गया जिसमें से पूरा पस बह कर निकल गया परंतु नरेंदर का दुख अब तक बना हुआ था एक दिन में अपने घर में दिया जलाते वे रोने लगे उस रातरी गुरुजी ने नरेंदर को सपन में दर्शन दिये वे उसे उस इस्थान पर ले गए जहां नरेंदर ने अपने नवजा शिशु को दफनाया था उन्होंने उसे वहां खोदने के लिए कहा फिर उन्होंने उस शिशु को उनके हाथ में रखने के लिए कहा जो अचानक बहुत बड़ा पटित हुआ फिर गुरुजी ने दूसरे हाथ से उसके उपर जल छड़का तो वे रो पड़ी फिर उन्होंने नरेंदर से दो बार पुछा कि क्या उन्हें ये कन्या चाहिए इस तब द नरेंदर कुछ कह नहीं सके गुरुजी ने उन्हें बताया कि यदि उस समय वे उनकी मा के कहन सार उपलो की पूरी बोरी ले जाते तो ये घटनाई नहीं होती उस शिशु ने जनम ही नहीं लिया होता गुरुजी ने समझाले कि नवजाचीशु के जीवित रहने से माता पिता में से एक की मौत निष्चित थी उस स्वपन में जो जागरत अवस्ता से अधिक सत्य था नरेंदर ने कन्या को अशिकर कर दिया गुरुजी ने उस फिर उस कन्या को मोक्ष दिया नरेंद्र ने उस कन्या के शरीर से एक प्रकाश किरण निकल कर गुरुजी के चर्ण कमलों में जाती हुई देखी। गुरुजी ने कहा कि उसे में मुक्ति प्राप्त हुई है जो तपस्वी सहस्त वर्षों की तपस्य के बाद दी प्राप्त नहीं कर पाते। उस शमशान घाट में गुरु किरपा से एक आत्मा को मुक्ति प्राप्त हुई थी जै गुरुजी चुक्रा न गुरुजी और पुत्र को आयू व्रधी अक्षे अत्यंत विलक्षन बालक था तीन वर्ष की आयू टक उसके शरीर और मुत्र से गुरुजी की सुगंद आती थ एक दिन उसके पिता नरेंदर ने उसकी जनब पत्री एक जोधिशी को दिखाई तो उन्होंने कहा कि उसकी आयू केवल आट वर्ष तक ही है दुखी माने नरेंदर को गुरुजी से प्रात्ना करने के लिए कहा दिसंबर 2001 में गुरुजी जलंदर में थे नरेंदर ने अबगत कराया तो उन्होंने मात रितना उत्तर दिया कि जोधिशी लोगों को गलत मात पर ले जाते हैं कुछ दिन पश्चात एक भक्त ने जलंदर में ही एक समहारों का आयूजन किया गुरुजी ने नरेंदर को आने के लिए कहा तो उन्होंने चंडिगण में एक धी वे बैठ गए सद्गुरु ने पुना परसाद बाटा और नरेंदर को देते हुए बोले क्यों नोंने उसके पुत्र की आयू रिधि कर दी है नरेंदर को गुरुजी का कसन याद है के वल रभ ही यह कर सकता है और वै उसके सामने है जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी जब अक्षे का पाट साला जाने का समय आया तो उसके अभिभागों ने तीन स्थान पर प्रवेश पत्र भरे थे दो ने बहुत अधिक राशी दान के रूप में वांगी तो उनके बारी में सोच विचार ही बंद करना पड़ा एक सपन में गुरुजी ने अक्षे की जेव मे उनका चितर रखने का निर्देश दिया और कहा कि ऐसे उसका परवेश हो जाएगा तीसरे स्कूल में बच्चे के साक्षतकार के दिन यद्यपी उसके माता पिता गुरुजी का चितर लेकर भेजने को उस्सुक नहीं थे उन्होंने उसकी जे में एक चितर रखी दिया उसक कोई अत्रिक पैसा भी नहीं देना पड़ा जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी मृत्यू पत्स से बचाओ जैन्मरी उन्हें चाथानवी में तीन साधू नरेंदर के घर आये उनमें से एक भविशवानी कड़े लगे और नरेंदर की मा को बताया कि उनके बड़े पु यदि उस संत को कपड़े दिये जाएं तो वै इस विप्ता को दूर कर देंगे नरेंदर की पत्नी चिंतित हो गई और उसने नरेंदर को गुरुजी के पास भेज दिया क्योंकि वेतितिनिकर्ट ही थी तीजनवरी को नरेंदर गुरुजी के साथ थे उस रात को नरेंदर की पत्नी ने सपन में देखा कि गुरुजी और मा काली एक साथ हैं और गुरुजी काली को दमपत्ती को आश्रवाद देने को कह रहे हैं मा के हाथ में एक चांदी की छड़ है उन्होंने दमपत्दी को अपने हाथ आगे करने को कहा नरेंद्र के ऐसा करने पर मा ने उनके हाथ पर छड़ से वार किया नरेंद्र की पत्नी ने भैवीत होकर मना कर दिया और हाथ आगे नहीं बढ़ाया गुरुजी ने कहा कि छड़ क उस बार से नरेंद्र के बुरे कर्म नश्ठ हो गए थे। उन्होंने नरेंद्र की पत्नी को यह भी बताया कि वह द्रशे कालपने किता होकर वास्त्विक है। उसी समय नरेंद्र की पत्नी जग गई। उसने देखा कि उनके पूजा स्थान में रखे हुए गुरुजी के चित्र में लाल कपड़े काले हो गए थे। काली मा के समान। पांच मिनट के पश्चात कपड़े पुने लाल हो गए। जे गुरुजी शुक्राना गुरुजी। मृत्यू के चिंद मिटाए। लुद्याना में उनके पैतर घर के द्वार पर दो हाथ चिंद थे। नरेंद्र की पत्नी को कुछ अंदेशा था और उसने अपनी सास को दर्शन के लिए नैना देवी के मंदर भेज दिया। जब वे वहाँ पर नहीं थी। नरेंद्र की पत में अत्यंत वेतना और सुजन आ गई थी। चार दिनों में बाए अंग में पक्षागात हो गया। चिकर्शकों ने आउश्दियां आरंब करवा कर कुछ वियायाम करने को कहा। नरेंद्र जलंदर में कारे रथ थे। पत्नी के समाचार सुनकर वह घर आना चाह रहे थे। गिन्तु पत्नी ने उन्हें फोन पर चिंता मुक्त रहने के लिए कहा। सदा की भाती गुरुजी ने उसको ग्लोग मुक्त किया था। उसने बताया कि वह अपना दुखडा गुरुजी के चितर के सामने व्यक्ष कर रही थी। य। अचानक गुरुजी प्रकट हो गए। उस अपने उस प्रकार प्रकट होने के अचंबे के शांत होने के बाद वेदमपत्ती के बिस्तरे पर बैठ गए। उन्होंने बताया कि उन चीनों का अर्थ सास की निशित मृत्यू थी जो उन्होंने मात्र हाथों के लकवे में परिवर्तित कर दिया था। गुरु जी ने अपने भक्त के हाथ मले और फिर उन्होंने खिलाने को कहा। जब वे नहीं कर सकी तो उन्होंने परिकरिया दोहराई। इस बार वे हाथ को खिला सकी। लकवा लोप हो गया था। गुरु जी ने सलहा दीकी वे अपनी सास से उनके चितर पर जल डलवाए और इस जल से उन चीनों पर चीटे मारे जाए। चीटे मारते ही वे भूरे से लाल रंके हो गए। गुरु जी बोले कि उन्हें आशिश मिला है। जै गुरु जी शुकराना गुरु जी। नैनिताल का निमंत्रण। जून 2002 में गुरु जी की संगत के साथ नैनिताल जाने की योजना बन रही थी, नरेंद्र की पत्नी सोच रही थी कि गुरुजी उनको साथ चलने के लिए कहेंगे या नहीं, नरेंद्र ने कहा कि ना तो वे उनके पुराने अनुयाई हैं, ना ही धनवान हैं, तो गुरुजी उनको संभवत आने के लिए ना कहें, शिगरी पता लगन वाला था कि उनका सोचना कितना गलत है गुरुजी के संगत में कोई बेगभाव नहीं होता और उन जैसे तेजस्वी विभूती के सम्मुख सब दीन हैं वैदाता हैं और शेश सब कोई भी लौकिक पट्षिष्ठा होते हुए मात्र भीक्षू है दो तीन दिन में ही गुरु और अपचारिता के लिए उन्हें अंत्रित किया होगा फिर जाने से तीन दिन पूरु गुरुजी ने उन्हें बुलाया और साथ में उन्हीं वस्रभी लाने के लिए कहा गुरुजी ने नरेंदर के समस्थ भ्रहम दूर कर दिये थे नरेंदर कहते हैं कि उनको आपके के बाद यह करना अत्यंत कठीन होगा परन्तु गुरुजी ने उसे बल पूरा क्या करने का आदेश दिया नरेंदर ने डिपलोमा पाठे करम करना आरंब किया पर उसे पूरा करने की शंका के साथ परिक्षाओं में नरेंदर ने गुरुजी की सहायता मांगी गुरु का से उन्हें यह दो बर्ष में ही पूर्ण कर लिया और गुरुजी को समाचार देने आए गुरुजी सोच रहे थे कि नरेंदर यह बताने का कष्ट क्यों कर रहा है उन्होंने कि परिक्षाय तो उन्होंने ही लिखी थी और सफल हो रही थे गुरुजी की दयासे नरेंदर कर लिया था जै गुरु जी सबको अश्रवाद गुरु जी सबको अपना आश्रे परदाम करते हैं उन्हें भक्त के भूत काल से कोई अभिप्राय नहीं है उन्हें पावन पवित्र विचारों की भी कोई आश्कता नहीं है इमानदारी से किया हुआ स्वाव लोकन अधिक ला पर सद्गुरु के साथ एकाकार होने के लिए साविमान को समाप्त कर उनको समर्बन करना अनिवारी है फिर गुरु जी अपने भक्त के जीवन पत्र को ही सहज कर देते हैं और उसके बुरे कर्मों को जैसे उन्हें उचित लगे निश्कफल कर देते हैं नरेंद्र के भाई सुनिल शीव के परमभक थे और दोनों भाई अमर्नाथ यात्रा एक साथ कर चुके हैं 2005 के जून मास में सुनिल फिर से अमर्नाथ यात्रा पर गए थे एक स्थान पर भू संखलन हो रहा था और उपर पहाडों से बड़े बड़े पत्थर गिरते आ रहे थे बस एक गहरी खाई के किनारे रुकी हुई थी सुनिल ने गुरु जी को याद किया उनका चित्र निकाल कर उसके उपर जल डाला और उस जल को उस दिशा में शरक दिया जिसर से पत्थर गिरते भू संखलन बंध हो गया और सब यात्रियों को नव जीवन मिला उसके पश्चाच जब सुनिल गुरु जी के दर्शन के लिए दिल्ली गए तो गुरु जी ने संगत को यह नया अनुभव सुनाने को कहा उनके जीवन की रक्षा करने के लिए गुरु जी ने अने ज्यात्रियों को जीवन दान दे विया था यह पहला अफसर नहीं था जब गुरु जी ने सुनिल को जीवन दान दिया था वस 2000 में सुनिल के एपेंडिक्स की शले करिया हुई थी पर उसके पश्चा सुनिल को मुद्र नहीं आ रहा था यह गंभीर था जिससे संभंधित उधर शूल उनसे सहा नहीं जा रहा था चिक्रसकों के अनुसार उनकी इस कठनाई का मूल उनकी मानसिक्ता थी और उन्होंने बेलियम गोलिया खाने को कहा किन्तु इस सिती में कोई सुधार नहीं हुआ जब सुनिल चंडीगर में गुरुजी के पास गए तो उन्होंने सत्रा गिलास चाय पिलाई और दो लंगर कराए जैसे ही सुनिल जाने को तत्पर हुए गुरुजी ने एक कप चाय और पीने को कहा सुनिल पहली इतना तरल लेने के पश्चात और लेने के सिती में नहीं थे अते गुरुजी ने वह चाय अपने सामने ही पीने के लिए कहा वह बोले कि अब सब ठीक हो जाएगा बाहर जाते सुनिल ने मूत्र किया कोई दस मिनट तक उस दिन से उन्हें वह समच्या पुनन नहीं हुई है गुरुजी द्वारा अभी मंतित चाय ने वह किया जो चिकिस्चकों की आश्दियान नहीं कर पाई थी 1997 में एक संबंधी की बेटी मदू अस्वस्थ हो गई उसे कुछ इस्तनायों संबंधित समच्या थी और उसको उधर का पक्षगात हो गया था वह गुरुजी के अनुवयाई थी और चिकिस्चक के लिए जाने से पूरु उसने गुरुजी के दर्शन करने चाहे उसे चंडीगर लाया गया और बाहर एक खिड़की के पास बिठाया जहां से वे गुरुजी को देख सके मधू ने रोते हुए परसाद के लिए प्राटना करी गुरुजी ने उसकी आस्था की परिक्षा लेने के लिए उसको सबसे अंध में परसाद दिया उन्होंने उसको पट्याला के राजन चिकसाले में परविष्ट करनाने को कहा दो सब्ता वहां रहे कर उसके स्वासे में सुधार हुआ चिकसाले से निकल कर वह पुना गुरुजी के दर्शन के लिए उसके शरीर में एक बोतल लगी हुई थी जो गुरुजी ने निकलवा दी गुरुजी की महीमा एक अन्य समद्धी पर भी हुई जब गुरुजी चंडीगण में रहते थे लंगर मलेर कोटला से आता था कुछ परिवारों को लंगर बनाने का कारिय दिया गया था नरेंद्र की मामी गुरुजी के पास कुछ चापातियां बना कर भेजना चाहती थी उस मनुरत को व्यक्त करने के अगले दिन ही एक भीकारी उनके घर आया और उसने भोचन मांगा कि उन्होंने मना कर दिया भीकारी ने का कि पिछली रात को तो वे लंगर की बात कर रही थी पर अब चाहे भी नहीं दे सकती है उनको इसका तात्परे फिर भी समय नहीं आया पर वे उसके लिए चाय और दो लड़ू ले आई भीकारी ने उनसे कुछ भी मांगने के लिए कहा उसकी इस कथन को भी समझपानी में असमर्त वे बोली कि उनके पास गुरुजी का दिया हुआ सब कुछ है भीकारी ने तुरंत कल्यान होगा कहा मामी जी भीकारी को शांती से खाने देने के लिए छोड़कर घर के अंदर चली गई थोड़ी देर बाद उन्हों देखा कि वे बिकारी चला गया था और गिलास वही पर रखा हुआ था बिकारी के अचानक अद्रश्य होने से सामान्यत वे पैसे मांगे बिना नहीं जाते हैं उनको अभासवा कि गु देश में आये होंगे जैग गुरुजी नास्तिक पर कृपा जन्वरी 2004 में गुरुजी के पिता जी की अवस्था बिगड़ गई और नरेंद्र को उनकी देखवाल करने के लिए उनके पास भीजा गया उन्हें मलेर कोटला के सारजनी 6 साले में धखाया गया उनके चिकिसक डाक्टर गुरुविंदर को गुरुजी के विशे में बताया गया पर उन्होंने इसमें कोई रूची प्रकट नहीं करी गुरुजी ने नरेंद्र को डाक्टर गुरुविंदर के साथ एक घंटे का ससंग करने के लिए कहा पर चिकिसक ने मना कर दिया गुरुजी ने फिर मार्क पर लाने को दढ़ संकल थे उन्होंने नरेंद्र को चिकिस्टक को दिल्ली आने का निमंदर देने के लिए कहा डाक्टर गुरुविंदर ने मना कर दिया पर जैसे विधी की इच्छा उन्हें दिल्ली में आईजितिक समहरों के लिए आना पड़ा डाक्टर गुरुविंदर दो दिन गुरुजी की संगत में आई अगले दिन जब गुरुजी ने उन्हें वापस भेजा तो उन्होंने कहा कि वे मलेर कोटला पांच घंटे में पहुँच आएंगे यदेपी दिल्ली से वहाँ तक साथ आठ घंटे का मार्ध है गुरुजी एक अथना उन्हें जब यात्रा में पांच घंटे ही लगे तो उनको बहुत आचमबा हुआ दिल्ली में गुरुजी ने नरेंद्र को चिकिस्क से संपर्ग स्थाबित कर उनकी बेटी की उशल शेम पूछने को कहा अब नरेंद्र ने गुरुजी से कारण पूछा तो उन्हें बताया कि वे मांसी ग्रोथ से पीड़ी थे नरेंद्र ने गुरुजी के इच्छा का नुसरण किया चिकिस्क ने पूछा कि वे उनकी बेटी के बारे में जानने को क्यों उत्सक है उनमें उन्हें ना केवल गुरुजी के अलोकिक रूप के दर्शन हुए उनकी धार्विक परवर्तियों में भी परिवर्तन हुआ इस पस्ट है कि ऐसे अनुभव करवा कर सद्गुरु अपने भक्त को अध्यात्म रतन दे कर उसे सही रहा पर लाने की चेश्टा करते हैं जै से परिवर्तन देखा कि 85% सुधार आया है तो इन्हें भी फिर विश्वास करना पड़ा तो गुरुजी तो ऐसे ही है पूरा प्रयास करते हैं कि संगत अध्यात से जुड़े नई लोग भी जुड़े हैं तो जै कुरुजी शुक्राना गुरुजी अमनात मैं ही शिव हू वे हैं माला जपने और अमनात जहां पर बर्फ का शिवलिंग जाना पसंग करते थे गुरुजी से मिलने के पच्चात रहे अपने भाई सुनिल के साथ पुन है उस पवित्र स्थान पर गए जब ये दोनों गुफा के अंदर जाने के लिए पंक्ती में खड़े हुए थे नरेंदर को दिवा सपन होने लगा गुरुजी की संगत का पूरा द्रश्य उसकी आंखों के सामने होता हुआ गुजर गया चाय पर साथ आये हुए भक्तों में पाटा जाता हाल में हौल में गुजती हुई शबत किरतन के मधुरवानी और पेट भर कर लंगर भक्तों संग जिनमें वे अपने नीजी जीवन में हुए चमतकारों का वरण करते हैं देर शाम को पंजाबी गानों पुराने संगीत या गजलों से वाता वरण भर जाता यह सब याद करते हुए नरेंदर के मन में प्रश्ण उठखड़ा हुआ कि गुरुजी कौन है उसके मन में यह प्रश्ण आने की देर थी कि शिवलिंग से उसके उपर की दिशामें किरने निटली और वे उसके उपर एक फुट के वरत में फैल गई उसमें नरेंदर को शिव के दर्शन हुए उन्हों नी जिनोंने गुरुजी की छवी बना ली और पुना शिव की आकरती में आ उसने गुरुजी को हाथ में त्रिशू लिये नंदी पर बैठे हुए देखा केवल तीन महां तक गुरुजी के पाथ जाने के पश्चात सर्व करता गुरुजी ने भक्त को अपने वास्त्री गुरुप से परिचित करा दिया शिव गुरुजी ने एक अन्य अवसर पर अ शिव और शिवलिंग है उसी रात को उसकी पती ने एक सपन देखा वे एंपायर स्टेट में गुरुजी के सम्मुख बैठी है उसने गुरुजी को एक पत्र दिया वे एकदम उठे और अंदर चले गए और अपना एक चित्र लेकर आये वे चित्र अतिसंदर था किन्तु उस पर गुरुजी से किन्तु उस पर गुरुजी एकदम लुप्त हो गए और उस पर ओम क्या करती दिर्श्ची को चरुई फिर उसमें से एक शिवलिंग निकला उसे गुरुजी से इस बारे में प्रश्निक तो गुरुजी ने चित्र को पुना देखने के लिए उसे के पश्चात अन्यथा कहीं नहीं जाना चाहिए क्योंकि वेही रभ है जै गुरुजी शुकराना गुरुजी जै गुरुजी महराज आपका कोटी कोटी शुकराना तुमारी हर्दे गती रुख जाएगी एक बार गुरुजी लेट कर पाट कर रहे थे और सब भक्त उनको उनकी सेवा में लगन थे एक भक्त जो उनके कमल चरण बहुत देर से दबा रहा था ठक गया और उसने अपना कारे नरेंद्र को सौप दिया नरेंद्र प्रसन होकर गुरुजी के पैर दबाने लगे उन्होंने गुरुजी के पैरों को हाथ ही लगा था कि उन्हें अपना नाम बताया तो गुरुजी ने जोर लगा कर पैर दबाने को कहा थोड़ी देर बाद उन्होंने अपने तलवे जोर से दबाने के लिए का क्योंकि उन्हें अतरिक पिल्दा हो रही थी दस मिनट के पच्चा सद्गुरु ने पुना नरेंद्र को अपनी पूरी शक्ति लग इसी प्रकार जब नरेंद्र ने गुरुजी को उनका वास्तिक रूप दिखाने के लिए विंति करी तो उन्होंने नम्रता पूर्वक मना कर दिया उन्होंने उससे समझाया कि वह 14,000 वाट के तार के समान है और उनके भक्त 0 वाट के बल्ब वह बोले कि अगर उन्हें छु शुक्राना गुरुजी जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी माला तूट गई यदा कदा गुरुजी भत के नीजी धार्मिक व्यवहार पर अपनी राय व्यक्त कर देते थे पर ऐसे अवसर पर बहुती कम होते थे पर ऐसे अवसर बहुती कम होते थे माला को कुछ भी ब गए और बड़े मंदिर पहुँच गए वहाँ पर वे हाल में बैठी हुए थे और माला उनके सामने रखी हुई थी गुरुजी अपने आसन पर आसीन थे और शिव मूर्ति के स्थान पर स्वेम शिव मानव रूप ग्रहन कर विराजमान थे शिव के हाथ से एक किरण लोटी और उन्हों देखा कि उनकी माला वास्तों में टूटी हुई थी उस दिन से नरेद में माला को कुछ भी बताना बंद कर दिया है वेहे अब गुरुजी कथन पर विश्वास करते हैं कि प्रातना कभी भी करी जा सकती है प्रभु को याद करना प्रभु को याद करने के लिए ना ही कोई माला ना ही कोई उप्युक समय चाहिए इश्वर को खाते-पीते गुमते बोजन बनाते हुए लेटे हुए या कोई भी कारे करते हुए कभी याद कर सकते हैं और उसको धन्यवाद दे सकते हैं यथार्त में समाध्निकी सफलता बॉक्त और समय कानों को चुबने वाला संगित गूंज रहा हो जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी बड़ा मंदिर जहां पर गंगा के दर्शन होंगे एक अवसार पर गुरुजी ने नरेंद्र उनके परिवार को कुछ दिन के लिए बड़े मंदिर में रहने के लिए कहा वहां रहत के साथ जो अनुए थे उन्होंने का कि ऐसा संभव नहीं है उन्होंने कहा कि नरेंद्र ने उस इस्थान पर ब्रासों नहीं लगाया होगा जब उन्होंने उसे साफ करने का प्रयास किया तो तुरंती वह वह फिर अमरत परभा हुआ यह देखकर वह भी अच्छरज में गुरुजी तुरंत बोले कि उस पर अमरत व्रष्टी हो रही है उन्होंने बविश्य वानी करी कि एक दिन गंगा नदी स्वेम आकर इस लिंग को दुख दिस्थान कराएगी यह लिंग भारत के 12 जोतिर लिंगों से भी प्रमुक होगा और उनकी अभिलाशाएं कहीं और पूर्ण नहीं हो सकेंगी यहां होंगी गुरुजी के इस कथन के एक सप्टा पशात एक अन्य अनुनाई श्री सिंगला ने स्वपन में देखा कि गंगा इस लिंग को अपने जल से इस्थान करा रही है जे गुरुजी शुक्राना गुरुजी राध्या कृष्ण के दर्शन 2006 में नरेंद्र का परिवार मथुरा कृष्ण भक्तों के पावन स्थाल पर तीर सियात्रा के लिए जाना चाह रहा था किन्तु अथक परियास करने पर भी उनकी योजनाय क्रियान्विंत नहीं होने से रह जाती थी अप्रेल 2006 तक ऐसा ही चलत मंदिर में आया गुरु जी ने नरेंद्र की पत्नी को सपन में दर्शन दिये और उसको अपने कमल चरण दबाने के लिए कहा उनके पैट दबाते में सद्गुरु के चरणों में से एक कृष्ण की मूर्टी प्रकट हुई उन्होंने उसे वह उनके पेट पर रखने के लि ने यह देखकर गुरु जी ने गुरु जी से इस्वस्ची करन मांगा गुरु जी ने प्रश्ट मुतर दिया कि क्या उसे दर्शन हुए प्रंदवन जाने की कोई अठिक्ता नहीं है सब कुछ इधर ही है नरेंद्र एक अन्य घट्टा का वणन करते हैं जिसमें गुरु ज इस दिन के पश्चात नरेंद्र ने देखा कि गुरु जी के लॉकेट पर जिसे वह सदा पहने रहता है ओम और शेशनाक की छवी अंकित है यह अभी भी नरेंद्र के लॉकेट पर देखी जा सकती है नरेंद्र ने इसका उलेक गुरु जी से किया तो वे बोले कि केबल प्राप्त करने की घटना का उलेक करते वे कहते हैं कि वे तीन आकार की है छे, साथ और आठ और गुरु जी उन तीनों को पहना करते थे कहीं अन्य अनुयाईयों ने भी गुरु जी के विभिन रुपों को देखा है ऐसा केवल वही कर सकता है जिसने भौतिक पर विजय प् आदी, मद्य या अंत नहीं है जिसने काल समय से पुरु जनम लिया हो और जिसने गुरु जी के रूप में मानव जाती का कल्यान करने के लिए अवतार लिया हो वे है प्रेम सहीत अपने भक्तों का सरक्षन करते हैं उन्हें कभी भी अयोग्य होने का आभास नहीं होने देत और सदा अपने भीतर छीप हुई दिवेता को खोजने की प्रेना देते हैं, नरेंद्र धंड एहमडाबाद द्वारा कथित, जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनन्तम शुक्राना गुरुजी, हर पल का शुक्राना गुरुजी, तो संगस जी यह ससंग अब 35 पार् और आप ये ससंग जरूर सुनिए और शेयर कीजिए है ना टाकि आपका भी कल्यान हो देखो किती नहीं नहीं बाते जो मतलब हमें सुनी भी अगर होती है तो वो हमाई दिमाग से फॉर्गेट हो जाते हैं हम भूल जाते हैं लेकिन जब हम उसे दुवारा से सुनते हैं तो हमें कितना अच्छा फील होता है है ना जब हम किसी को बार-बार सुनते हैं लगातार सुनते हैं तो हमें उसमें बहुत समझ आने लगती है हमारी अध्यात्मिक जो यात्रा है ये दिरे दिरे आगे की और अग्रसर होती जाती है और हमारा ज्यान बहुत बढ़ता चला जाता है तो इसलिए आप सब लोग इसको अवश्य सुनें ये दिव्याभा गुरुजी का पवित्र ग्रहंत इसमें धेरो धेरो ससंग है संगत के और जिनोंने गुरुजी को साक्षा दर्शन दिये हैं और हम भी दर्शन गुरुजी के देखो साक्षाती करते हैं गुरुजी तो अपने सवरूप में विद्वान है जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी कभी-कभी बहुत अच्छा लगता है कि कभी-कभी जिम्मे को सकते हैं कि यहां पर मैं खड़ी लेकिन विश्वास को मेरा गुरुजी दिन दुगनी राच्वनी रफ्तार से लगातार बढ़ा रहे हैं गुरुजी का शुक्राना है संगर जी अब मैं आपसे भी आग्या लेती हूँ कि आप अगर इस चैनल पर आए हैं नए पहली बार देख रहे हैं अगर आपने सब्स जैसिंग कल्यान कित्ता फैमिली का सदस्य बनना है है ना तो आपका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और आप वीडियो को आप लाइक कीजिए शेर कीजिए और चलती हूँ मैं आपसे विदा लेती हूँ मैं और गुरुजी आग्या दीजिए जो भी कुछ भूल च जो कुई हूँ तो आप उसके लिए मुझे शमा करना जैगुरुजी